Hello guys and welcome back to our YouTube channel. आज हम लोग देखने वाले कि ये जो मोमेंटम है इसके पीछे की psychology क्या है, और ये मैं होने के बाद नहीं, होने से पहले ऑलरेडी अपडेट कर दिया हूँ अपने telegram Channel पे, अपने स्टूडेंट्स ग्रुप में, और उसी की स्क्रीन रिकॉर्डिंग अभी आपको स्क्रीन पर दिख रही होगी कि कैसे मैंने होने से पहले क्या अपडेट किया था, और, और इसके पीछे का लॉजिक भी मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, कुछ लोगों को डाउट होता है कि होने के बाद कोई भी बता सकता है, तो मैं हमेशा अभी आप लास्ट दो महीने से मेरा रिकॉर्ड चेक कर सकते हो, telegram चेक कर सकते हो, कम्युनिटी पोस्ट कर, चेक कर सकते हो, सब कुछ होने से पहले मैं अपडेट करता हूँ और उन्हीं चीज़ों पे मैं ट्रेड लेता हूँ। तो सब कुछ ट्रांसपेरेंटली telegram पे अपने अपडेटेड है। ठीक है, अब आप यहाँ पे देख रहे होगे क्लियरली ऑप्शंस का जो ग्रुप है मेरा स्टूडेंट्स का, उसमें मैंने क्या अपडेट किया था, कितने बजे अपडेट किया था। सबसे पहले 9:47 को आपको यहाँ पे एक मैसेज दिख रहा होगा, 9:47 यानी कि यहाँ पे आएगा वो, राइट। इस जब मार्केट यहाँ पे था 9:47 को inviting sellers can give a run up upside. मैंने यहाँ पे बोला था कि ये बस सेलर्स को इनवाइट कर रहा है, रन अप अपसाइड देगा। ये हो गया एक कंफर्मेशन। इससे पहले कल की जो हमारी क्लास होती है, हर सैटरडे संडे जो वर्कशॉप होती है, उसमें वर्कशॉप के बाद मैं मंडे को क्या हो सकता है उसका भी एनालिसिस करता हूँ स्टूडेंट्स के साथ विद psychology. तो उसका आप यहाँ पे एक स्क्रीनशॉट देख रहे हो, फोटो देख रहे हो कि यहाँ पे इस तरह का मोमेंटम ऑलरेडी एक्सपेक्टेड था, और ये मोमेंटम अगर आप देखोगे और स्क्रीन पे देखोगे तो क्या ये सिमिलर नहीं लग रहा आपको? एग्जैक्टली मैंने बोला था। और ये जो मोमेंटम था, बस पोजीशन मैंने यहाँ पे ड्रॉ किया था क्योंकि मुझे नहीं पता था गैप डाउन खुलेगा, लेकिन मार्केट गैप डाउन खुल के सिमिलरली इस तरह से मार्केट ने मोमेंटम दिया है। ठीक है, अब नेक्स्ट हम लोग यहाँ पे जाते हैं कि ऊपर और क्या मैंने अपडेट किया था। ठीक है, उसके बाद मैंने वन मिनट टाइम फ्रेम पे आप लोगों को बता देता हूँ, लॉजिक भी बताऊंगा, जिसको लॉजिक जानना है, सीखना है कि क्या लॉजिक है इसके पीछे, प्रिडिक्शन या फिर एनालिसिस तो कर लेते हैं हम लोग, लेकिन लॉजिक अगर आपको पता चलेगा तो आप खुद इसको लाइव मार्केट में हमेशा अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, तो थोड़ा सा वेट कर लो। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा 9:52 को, 9:52 को मैंने यहाँ पे और एक मैसेज अपडेट किया था कि वेटिंग टू ट्रैप सेलर्स। अब यहाँ पे सेलर्स को ट्रैप करने के लिए मैं वेट कर रहा था। कैसे ट्रैप करेगा? सिंपली मैंने यहाँ पे आपको दिख रहा होगा एक ट्रेंड लाइन बनाई थी, ये क्लियरली आपको दिख रहा होगा, और इस ट्रेंड लाइन को जब मार्केट यहाँ पे था तभी मैंने अपडेट कर दिया था। इस तरह से ये ट्रेंड लाइन थी, ये देखिए इस तरह से। तो यहाँ पे अपडेट किया था कि जब ये ट्रेंड लाइन ब्रेक होगी तो यहाँ पे फिर से सेलर्स आएंगे, और जब तक सेलर्स आएंगे, सेलर्स यानी कि रिटेलर्स, रिटेल सेलर्स आएंगे, उसके बाद मार्केट यहाँ पे इस तरह से ट्रैप करेगा। ये हो गया। और उसके बाद एग्जैक्टली फिर से मैंने 10:35 को अपडेट कर दिया, exactly trap them after trend line breakout. Trend line breakout हुई, लोगों ने यहाँ पे सेल किया, रिटेस्ट पे सेल किया और मार्केट ने उनको ट्रैप किया। अब हम लोग लॉजिक जानते हैं, क्योंकि आप लोग अगर लॉजिक जानोगे तभी आपको इंटरेस्ट आएगा, राइट? तभी आपको पता चलेगा कि किस तरह से यहाँ पे क्या होता है, या फिर आप खुद इसको अप्लाई कर पाओगे, ठीक है। ओके, अब फाइव मिनट चार्ट में हम लोग सीधे चलते हैं और मैं आपको लॉजिक बताता हूँ। सबसे पहले एक बात जान लो, मार्केट चलता कैसे है। मार्केट चलता है बायर और सेलर की वजह से, और अगर यहाँ पे सेलर्स है ही नहीं, यानी कि सेलर्स है नहीं, फर्स्ट जो फ्रेश सेलर्स है उनकी बात नहीं कर रहा मैं, यानी कि अगर किसी ने यहाँ पे बाय किया होता और उनके स्टॉप लॉसेस यहाँ पे नीचे होते तो मार्केट बहुत अच्छे से नीचे जा सकता था। लेकिन यहाँ पे प्रीवियस डे पे कहीं पे भी बाइंग का सेटअप नहीं है। क्यों नहीं है उसका लॉजिक हम लोग डिटेल में जानते हैं, psychology जानते हैं, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ये एक स्विंग था, ये ब्रेक होते ही कौन आ गया, सेलर्स आ गए, राइट। उसके बाद यहाँ पे आप अगर देखोगे इस पूरे दिन में कौन था, पूरे दिन में सेलर्स थे। क्या यहाँ पे कोई भी बायर दिख रहा है? नहीं दिख रहा। नेक्स्ट डे जब मार्केट यहाँ पे गैप अप खुल गया तो गैप अप खुलने के बाद क्या यहाँ पे फ्रेश बायर्स आएंगे या फिर यही लोग जो सेलर्स है ये लोग ट्रैप हुए हैं, राइट। सबसे पहले कौन ट्रैप हो गया, सेलर्स ट्रैप हो गए, राइट। सेलर्स मतलब कैसे ट्रैप हुए, जब मार्केट यहाँ पे गैप अप खुल गया तो ये वाले सेलर्स ट्रैप हुए। यहाँ तक मार्केट में सिर्फ और सिर्फ सेलर्स थे, पोजिशनल कैरी करने के लिए भी सेलर्स थे, यहाँ पे सिर्फ सेलर्स थे। जब मार्केट ऊपर आया, ऊपर आया यानी कि जब गैप अप खुला तो सेलर्स ट्रैप हुए, थोड़ी बहुत पोजीशन उन्होंने स्क्वायर ऑफ करी होगी। फिर मार्केट ने क्या किया, यहाँ पे फिर से एक रेंज बनाया, राइट। ये रेंज बनाने के बाद यहाँ पे फिर रेंज ब्रेकआउट इसने कहाँ पे दिया, नीचे के साइड ब्रेक किया, राइट। उसमें भी सेलर्स आ गए, उसमें भी सेलर्स आ गए। फिर नेक्स्ट डे गैप डाउन खुल गया, गैप डाउन खुलते ही मार्केट ने क्या किया, यहाँ पे red candle, red candle, continue red candle बना दिया, राइट। उसमें भी सेलर्स आ गए। और अगर मैं 15 मिनट टाइम फ्रेम पे आपको बताऊं तो 15 मिनट कैंडल ब्रेकआउट स्ट्रैटेजी बहुत लोग फॉलो करते हैं, उसका भी ब्रेकडाउन हो गया, यहाँ पे सेलर्स आ गए। तो यहाँ पे कंटिन्यू मार्केट सेलर्स को इन्वाइट कर रहा है, लेकिन यहाँ पे नीचे जाने के लिए बायर्स के स्टॉप लॉसेस है ही नहीं मार्केट में। जब तक यहाँ पे बायर्स के स्टॉप लॉसेस नहीं रहेंगे तो मार्केट कैसे नीचे जाएगा। ये हो गया फर्स्ट लॉजिक। सेकंड लॉजिक है यहाँ पे कंटिन्यू सेलर्स के स्टॉप लॉसेस है। ये दिख रहा है आपको, ये सेलर्स यहाँ पे जिसने सेल किया होगा उनके एसएल होंगे यहाँ पे, राइट। और एक चीज़, यहाँ पे जब मार्केट गैप डाउन खुलता है और इस तरह से जाने का ट्रैप देता है तो बहुत लोग क्या सोचेंगे, गैप फिल कर देगा, गैप फिल कर देगा। क्या मार्केट इतना ईजी लग रहा है कि आप मतलब एक दिन गैप डाउन खुल गया और ये गैप आके फिल कर देगा, राइट। जो सब लोग सोच रहे हैं 95% लोग, और वही चीज़ें लोग अगर फॉलो करेंगे तो मार्केट उनके हिसाब से नहीं चलने वाला, मार्केट चलने वाला है 5% लोगों के हिसाब से। तो थोड़ा सा अपनी सोच को चेंज करके देखो। बहुत लोगों को लगा होगा कि आज ये गैप फिल कर देगा या फिर आज भी सेलिंग के साइड आएगा। दो दिन पहले ही मार्केट इस तरह से आ चुका है, गैप अप खुला था, नो डाउट नीचे आ गया, तो फिर से ये जो सेलर्स है इस तरह के एक्सपेक्टेशन मार्केट ने, मतलब लोगों ने एक्सपेक्ट किया होगा। और न्यूज़ जब आती है मार्केट में तो न्यूज़ के वजह से जो रिएक्शन है वो हो चुका है। ओवरनाइट मार्केट ने जितना ट्रैवल करना था कर लिया है। अब आप लोगों तक न्यूज़ पहुंचने के बाद मार्केट इस तरह से जाएगा, ये एक्सपेक्टेशन ही गलत है। जो भी न्यूज़ आनी थी आ चुकी थी और ओवरनाइट उसका इम्पैक्ट दिख चुका था। अब यहाँ पे हमको प्राइस एक्शन का ही सहारा यहाँ पे लेना है। तो आप देख सकते हो इस तरह से ये लॉजिक है। क्या लॉजिक है? बायर्स जब ट्रैप होंगे, उनके एसएल यहाँ पे होंगे, तभी मार्केट नीचे जा पाएगा। अगर बायर्स ही नहीं है प्रीवियस डे में तो किसके एसएल के भरोसे पे मार्केट यहाँ पे नीचे जाएगा? कंटिन्यू फ्रेश सेलर्स को इन्वाइट तो करेगा, लेकिन यहाँ पे जब तक एसएल नहीं रहेगा बायर्स का तब तक यहाँ पे मार्केट नीचे नहीं जा सकता। और इसीलिए यहाँ पे एसएल किसके थे? सेलर्स के एसएल थे। यहाँ पे सेलर्स थे। उसके बाद जब यहाँ पे ये रेंज ब्रेकआउट करने के बाद फाइव मिनट में आपको बता देता हूँ, ये देखिए यहाँ पे रेंज जब बनाया था इसने इस तरह की, ये एक एम पैटर्न बोल सकते हो या फिर एक डबल टॉप पैटर्न बोल सकते हो, उसकी रेंज यहाँ पे ब्रेकआउट किया, फाइव मिनट कैंडल क्लोज किया, सब कुछ क्लोज किया। उसके बाद यहाँ पे सेलर्स एंट्री हुई थी। सेलर्स के एसएल होंगे यहाँ पे, राइट। ओवरनाइट गैप डाउन जब खुल गया तो उनको प्रॉफिट दिखा रहा होगा, और धीरे धीरे जब यहाँ पे मार्केट ऊपर गया तो बहुत लोगों ने ट्रेलिंग एसएल देके निकाला होगा, यानी कि ये वाले सेलर्स बन गए बायर्स, जो फ्रेश सेलर्स आ गए थे यहाँ पे उनके एसएल होंगे यहाँ पे, फिर वो लोग भी बन गए बायर्स। इस तरह से मार्केट ड्राइव करता है और इसको बोलते हैं मार्केट की psychology. इस तरह से आप लोगों को एनालाइज करना है, इस तरह से आप लोगों को सोचना है, इस तरह से आप लोगों को मार्केट का पर्सपेक्टिव बनाना है। ये psychology का मतलब ये नहीं इसके ऊपर बाय कर लो, इसके नीचे सेल कर दो, राइट। ये एनालिसिस इसको नहीं बोल सकते, बोल सकते हो आप टेक्निकल एनालिसिस उसको बोलते हैं, लेकिन यहाँ पे psychology का जो 80% इंपॉर्टेंस होता है वो मैं आपको हमेशा बताने की कोशिश करता हूँ इस चैनल पे। इस टाइप की वीडियोस अगर आपको और चाहिए या फिर ये वाली वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दो। लाइक करोगे तो मोटिवेशन मुझे ज़्यादा मिलेगी कि मैं पूरा हंड्रेड परसेंट नॉलेज आप लोगों के साथ शेयर करूँ। फिलहाल मैं सिर्फ स्टूडेंट्स के साथ शेयर करता हूँ हंड्रेड परसेंट नॉलेज, और उन्हीं को वो जो ग्रुप है वो कोई पेड ग्रुप नहीं है, वो फ्री ऑफ कॉस्ट में अपडेट करता हूँ अपने स्टूडेंट्स को, जिन्होंने भी कोर्स लिया है उनको मैं डेली लाइव मार्केट में free of cost life time update होता है। तो बहुत लोगों को लग रहा होगा कि पेड कोर्स है, पेड व्हाट्सएप ग्रुप है उसकी मैं प्रमोशन कर रहा हूँ, तो ऐसा कुछ भी नहीं है, वो फ्री ऑफ कॉस्ट ग्रुप है। अगर आप पैसे भी दोगे तो भी उस ग्रुप में आप ऐड नहीं हो सकते, क्योंकि जो कंसेप्ट्स मैं बताता हूँ, जो लॉजिक मैं बताता हूँ, उसको पहले मैं सिखाता हूँ अपने स्टूडेंट्स को, फिर ही उनको ग्रुप में ऐड करता हूँ। तो that's it for today's video guys. I hope आपको ये psychology समझ में आई होगी। डिस्क्रिप्शन में telegram लिंक है, उसमें भी मैं फ्री ऑफ कॉस्ट में आप लोगों को अपडेट करता रहता हूँ, जो भी मार्केट का डायरेक्शन है या फिर जो मेरा प्लान है, जो मेरा ट्रेड है उसको, ठीक है। Thank you.